सोनाली का 750 थार्ड सोनाली का इंट्रनेशनल एचेटियम सिकंदर इट के ट्रोली को बैक करता हुआ इस वजे जदिक्कत हो रही है क्या वात होगी जो इसे खड़ा करना पड़ रहा है पूरा वजन आगे की तरब है यह तो क्या इसका यह हुआ है तो कहां से लाते हुए ट्राप तो कितनी इडल आइज डाल गी है इसमें आठ जारी है आठ जारी है तो फिर आभी वजन की वज़े से ऐसे हाल हो रहा है इसका बहुत पहलवां ट्रेक्टर है वज़ें अब सारा बजन आगे आगे इसलिए अच्छा और तेल वेल का खर्चा कैसा लेता है ना ठीक है सही लेता है 35 रुपे डीजल में वहां से कितने 3500 रुपे का 3500 से कम के डीजल में आप डाउन कर देता है अच्छा अंदर पढ़ता कोशी से भी है काफी दूर है इवर पहले बात हुई थी ट्रक्टर का देख लीजिए भाई ये चार सिलेंडर के साथ आता है वाटर सेप्रेटर है ट्रेक्टर में और पूरा 55 का ट्रेक्टर है क्या पावर में फुल है इसी तरह कोई फॉल्ट में आए वाज तक कितना दिन होगे चलाते हुए से हमें लगवा कि साड़ तीन साल होगे सत्रा क्या सपास लिया हुआ है कौन सा मोडल है सत्रा मोडल है सत्रा मोडल है अला का आज तक कोई फॉल्ट नहीं आया किसी तरीके का सर्विस करवाते हो कि देखे वाई यह कापी तारिफ कर रहे हैं सोनाली का कंपनी का वजन की वजय से हैं साल जमीन प्याग लेटार इसके थोड़े खड़े हो रहे हैं क्योंकि ट्रोली में देखे इधर जो वजन है पूरा आर्दा पीछे की खाली हो गई है आगे-आगे-आगे है सारा वजन और काफी वजन होने की वजह से बैक साइड में डाउन हो चला गया और लिफ्ट वाली जो बाहर है वो भी जमीन पर टिक गई है और कोई वजह नहीं है चलते टाइम नहीं खड़ा होता है बिलकुल भी न हो जादा फड़ती है तो तोड़े चड़ाई वागे रहा पे हलका फूल का चड़ जाता है और सब होते हैं तो थोड़े अचड़ाई पर थोड़े बहुत सब खड़े होते हैं चलो ठीक है जी भाई धन्यवाद यह देखे भाई जोनाली का 750 काफी बड़ा डंपर है और जारीट कम नहीं होती है ठीक है नमस्कार